कुछ फलो का सेवन करने से आपकी तवचा, ग्लोइंग और बेहत खुबसूरत हो जाती है अगर आप भी चेहरे पर होने वाले पिंपल्स, दाग, धब्बे और जाईया से परिशान है तो ये वीडियो आपके लिए ही है आज हम आपको कुछ ऐसे फलो के बारे में बताएंगे जिनका सेवन आपके चेहरे को खुबसूरत और ग्लोइंग बनाएगा तो चलिए जानते हैं इन फलो के बारे में सबसे पहले आप रोजाना सुभे केले का सेवन करें केला तुचा के लिए वरदान माना जाता है रोजाना केला खाने से पोशन मिलता है इससे तुचा निखरी हुई दिखाई देती है आप केले का शेक बना कर भी पी सकती है और आप चाहें तो केले का फेस मास्क बना कर भी इस्तमाल कर सकती है इससे आपकी तवचा बेहत glowing, निखरी हुई और shine करती हुई दिखाई देगी इसके अलावा आप संत्रे का सेवन भी कर सकती हैं इसमें मौझूद vitamin C और antioxidants चैरे को कोमल और मुलायम बना देते हैं साथ ही dead skin को भी हटा देते हैं इसमें मौझूद vitamin C collagen को बढ़ाता है जिससे आपकी तवचा लंबे समे तक जवान और निखरी हुई रहती है तवचा को स्वस्त रखने के लिए आप अनार का सेवन भी कर सकती हैं क्योंकि इसमें पानी की मातर अधिक होती है और यह तवचा को hydrate बनाने में मदद करता है आप अनार को सीथे खा सकती हैं या फिर इसका juice बना कर पी सकती हैं यही नहीं अगर आप चाहें तो सुभा breakfast में पोहे या उत्पम पर अनार के दाने छिड़क कर उसे खा सकती हैं अनार में antioxidants और inflammatory गुण होते हैं जो की कील मुहासे से लड़ने में मदद करते हैं और आपके चेहरों पर लाली आती है आज के हमारे इस वीडियो में बस इतना ही इसी तरह की और beauty tips जानने के लिए देखते रहे हैं सौगंद TV सौगंद वतन की